नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Chandan Choubey, founder of KANPA Education. स्वागत करता हूं आप सबका अपने यूट्यूब चैनल पर। कोरोना वायरस से फाइट करने के लिए आज हमें जरूरत है वैक्सीन्स की, बट जहां देखो वहां वैक्सीन्स की कमी है और इस कमी के कारण कई जगह वैक्सीनेशन सस्पेंड भी हो चुका है। But recently government of India ने वैक्सीन्स के प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए एक कॉन्क्रीट स्टेप लिया है। सेंट्रल गवर्नमेंट ने bharat biotech का एक न्यू प्लांट यूपी के Bulandshahar में सेटअप करने का प्रपोजल अप्रूव कर दिया है। ये PSU 2 crore doses of Covaxin per month produce करेगा। इसके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने 30 करोड़ रुपीस का फंड भी प्रोवाइड कर दिया है bharat biotech को। तो ये तो हुई एक गुड न्यूज, लेकिन क्या सब कुछ अच्छा ही हो रहा है? तो ऐसा भी नहीं है। देयरफॉर इस वीडियो में हम इन डिफरेंट पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे ताकि आपको कंप्लीट अंडरस्टैंडिंग हो जाए वैक्सीन्स के इशू पर। सबसे पहले बात करते हैं वैक्सीन प्रोडक्शन की स्पीड को कम करने के लिए सिर्फ इंटरनेशनल Politics ही नहीं बल्कि इंटरनल Politics होने की भी बू आ रही है। Bharat biotech को पुणे में वैक्सीन प्रोडक्शन करने के लिए बॉम्बे हाई कोर्ट में जाकर परमिशन लेना पड़ता है। स्टेट गवर्नमेंट इस प्लांट में वैक्सीन प्रोडक्शन को वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन के नाम पर रोकने की कोशिश क्यों करती है, जबकि महाराष्ट्र पूरे भारत के साथ खुद इस पेंडेमिक में झुलस रहा है। ये हमारी एक बहुत बड़ी वीकनेस है कि हमारे यहां India में डोमेस्टिक Politics जो है वो नेशनल इंटरेस्ट को डोमिनेट करती है। इसके अलावा covaxin का प्रोडक्शन इसलिए भी जरूरी है ताकि ये वैक्सीन जो है वो किड्स को भी लग सके। रिसेंटली डीजीसीआई ने क्लिनिकल ट्रायल फॉर किड्स यानी covaxin के यूज के लिए परमिशन दे दी है। I hope ये ट्रायल जो हो सक्सेसफुल हो ताकि ये वैक्सीन जो है बच्चों को भी लग सके और हम इन बच्चों को भी पेंडेमिक से बचा सके। अब दोस्तों बात करते हैं कि हमारे देश में Vaccine Shortage के रीजंस क्या-क्या हैं। तो एक तो इंपॉर्टेंट रीजन है लेट ऑर्डर दिया जाना कंपनीज को। कंपनीज को लेट ऑर्डर मिला जिसके कारण कंपनीज जो हैं वो डिमांड एंड सप्लाई को मैच नहीं कर पा रही। इसके अलावा दोस्तों जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रीजन है वो ये है कि सेंटर और स्टेट के बीच में प्रॉपर कोऑर्डिनेशन नहीं था वैक्सीन प्रोक्योरमेंट पॉलिसी को लेकर के। सबसे पहले सेंटर ने पॉलिसी में ये रूल बना दिया था कि जो वैक्सीन होंगी वो सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट खरीदेगी, लेकिन बाद में स्टेट गवर्नमेंट और प्राइवेट प्लेयर्स को भी अलाउ कर दिया गया। लेकिन यहां पर जो इंपॉर्टेंट डाटा शेयर करना चाहिए था कि सेंट्रल गवर्नमेंट वो वैक्सीन किस तरीके से प्रोवाइड कराएंगी, कितनी मात्रा में स्टेट को प्रोवाइड कराएंगी और स्टेट को खुद कितनी खरीदनी होगी, ये जो सारा एक्चुअली में इंफॉर्मेशन था वो इसके बारे में किसी को कुछ पता नहीं था, जिसके कारण स्टेट गवर्नमेंट ठीक से नहीं समझ पाई कि उनको कितने वैक्सीन तक का ऑर्डर करना है, कितना उनको सेंटर से मिलने वाला है, जिसके कारण ये सारी प्रॉब्लम क्रिएट हो गई और कंपनी को ऑर्डर देने में दिक्कत आ गई।
इसके अलावा दोस्तों एक इंपॉर्टेंट रीजन है वैक्सीन हेजिटेंसी, और इसके लिए दोस्तों पब्लिक रिस्पॉन्सिबल है। यहां पर पब्लिक किस तरीके से रिस्पॉन्सिबल है तो इसको समझिए। सबसे पहले वैक्सीन लगवाने का काम शुरू हुआ था 45 प्लस एज ग्रुप के लोगों में, लेकिन उन्होंने यहां पर वैक्सीन लगवाना जरूरी नहीं समझा जब तक कोरोना केसेस बढ़ने चालू नहीं हुए तब तक, तब तक इसको कोई सीरियसली नहीं ले रहा था। और यहां पर दोस्तों इसी के कारण क्या हुआ, वैक्सीन जो एक्चुअली में लोगों को लग जानी चाहिए थी काफी ज्यादा मात्रा में, जो 45 प्लस एज ग्रुप के हैं वो उस समय लगवाने गए नहीं, और अब इस समय काफी ज्यादा लोग जो हैं अब जा रहे हैं एक्चुअली में वैक्सीन लगवाने। तो ये एक्चुअली में जो बैलेंस मिसबैलेंस हो गया वैक्सीन लगने का, इससे भी काफी ज्यादा दिक्कत आई। इसके अलावा दोस्तों वैक्सीन मैनेजमेंट में भी काफी ज्यादा प्रॉब्लम्स है, जिसके कारण वैक्सीन वेस्टेज जो है वो काफी ज्यादा हो रही है। एक्चुअली में वैक्सीन वेस्टेज जो होनी चाहिए वो टू टू थ्री परसेंट होना चाहिए या इससे कम होना चाहिए, लेकिन हमारे देश में छह परसेंट वैक्सीन वेस्टेज है जो कि काफी ज्यादा है, और यहां पर इसके कारण भी वैक्सीन की कमी हो रही है। साथ ही साथ पिछले कुछ दिनों में आपने ये भी सुना होगा कि रॉ मटेरियल जो सप्लाई था उसमें भी काफी ज्यादा इश्यूज आ गया था। यूएस ने एम्बार्गो लगा दिया था वैक्सीन बनाने वाले रॉ मटेरियल की सप्लाई पर, जिससे एक्चुअली में जो वैक्सीन 35 लाख लोगों तक को लग रही थी वो आज की डेट में घटकर 21 लाख 22 लाख अप्रोक्सीमेट हो गया है। यानी हमारा जो वैक्सीनेशन का रेट है वो काफी कम हो गया है रॉ मटेरियल सप्लाई के कारण। अब दोस्तों इसका इंपैक्ट क्या पड़ रहा है, तो देखिए दोस्तों इंपैक्ट तो इसका सिंपल है कि वैक्सीन की शॉर्टेज हो गई है, और इसी वैक्सीन की शॉर्टेज के कारण आज 18 टू 44 एज ग्रुप का जो वैक्सीनेशन ड्राइव है उसको रोकना पड़ गया है, कई जगह सस्पेंड कर दिया गया है स्टेट गवर्नमेंट्स के द्वारा, क्योंकि वो कह रही हैं कि हमारे पास वैक्सीन है नहीं। अब दोस्तों देखिए जो 18 टू 44 एज ग्रुप के लोग हैं वो एक्चुअली में काफी इंपॉर्टेंट वर्क फोर्स है देश का हमारे, यानी वो एक्चुअली में निकलकर काम करते हैं और Economy में काफी अच्छा कंट्रीब्यूट करते हैं। तो अगर यहां पर हम इनको इस पेंडेमिक से सेफ्टी नहीं प्रोवाइड करा पाएंगे तो ये घर से निकलकर काम करने जा नहीं पाएंगे ठीक से, और पहले जैसा ये काम कर नहीं पाएंगे। तो ये एक्चुअली में हमारी Economy के लिए भी एक काफी बड़ा रिस्क है और इस ग्रुप का वैक्सीनेशन होना भी काफी जरूरी है। अब बात करते हैं सॉल्यूशन की। तो देखिए दोस्तों यहां पर स्टेट गवर्नमेंट्स को जल्द से जल्द ग्लोबल टेंडर निकालना होगा, और आपको जानकर खुशी होगी कि इस पर कुछ स्टेट गवर्नमेंट्स काफी अच्छा काम भी कर रहे हैं। और यहां पर वो जो फॉरेन वैक्सीन है जैसे कि पी फाइजर हो गया, स्पुतनिक हो गया, इस तरीके के वैक्सीन को खरीदने के ऑर्डर दे चुके हैं। लेकिन यहां पर प्रॉब्लम यह है कि जो कुछ पुअर स्टेट्स हैं वो एक्चुअली में इसके लिए अब तक आगे नहीं आए हैं। तो यहां पर सेंट्रल गवर्नमेंट को किसी तरीके से हेल्प करनी होगी, या फिर एक्चुअली में यहां पर जो हमारे देश में बनने वाली वैक्सीन हैं उनका किसी तरीके से प्रोडक्शन को और तेज करने की जरूरत पड़ेगी।
साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर सेंटर और स्टेट का जो कोऑर्डिनेशन है उसको इंप्रूव करने की जरूरत है। इसके अलावा वैक्सीन वेस्टेज को कम करने की जरूरत है, इस पर यहाँ पर गवर्नमेंट ठीक से काम करे। साथ ही साथ वैक्सीन हेजिटेंसी को भी कम करने की जरूरत है और इसको हम कम कर सकते हैं अवेयरनेस से। लेकिन यहां पर ओवरऑल जो वैक्सीन प्रोडक्शन को एक बढ़ाने का बूस्टर हो सकता है उस पर सेंट्रल गवर्नमेंट एक्चुअली में काफी झिझक रही है। इसको आइए समझ लेते हैं। और ये इंपॉर्टेंट फैक्टर है सेंट्रल गवर्नमेंट का डबल स्टैंडर्ड वैक्सीन्स के इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को लेकर के। आप सबको दोस्तों पता है कि डब्ल्यूटीओ में इंडिया और साउथ अफ्रीका गए थे और वहां पर जो कोरोना वायरस के वैक्सीन्स हैं उसको वो पेटेंट फ्री करवाना चाहते थे ताकि उस पर पेटेंट ना लगे और सारी दुनिया में उसका प्रोडक्शन हो, ताकि इस पेंडेमिक से हम लोगों का वैक्सीनेशन करा करके बचा सकें। लेकिन यहां पर जब इंडिया का जो एक्चुअली में COVAXIN है उसको जब पेटेंट फ्री कराने की बात आई तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने इसे मना कर दिया और यहां पर सेंट्रल गवर्नमेंट ने मना कर दिया, जिसके कारण क्या होगा कि जो COVAXIN का लाइसेंस है वो किसी और कंपनी को मिलेगा नहीं और COVAXIN का प्रोडक्शन बढ़ेगा नहीं। तो यहां पर आप देख सकते हैं कि जो दूसरी कंट्रीज की वैक्सीन है उसका पेटेंट फ्री कराने के लिए जो इंडिया है एक्चुअली में सेंट्रल गवर्नमेंट है वो डब्ल्यूटीओ चली गई, लेकिन अपने देश की जो वैक्सीन है उसका वो पेटेंट जो है एक्चुअली में नहीं हटवाना चाहती, पेटेंट फ्री नहीं बनवाना चाहती। अब दोस्तों ये सब मैं आप पर छोड़ता हूं कि यहां पर इस वैक्सीन को पेटेंट फ्री करना चाहिए या नहीं, लेकिन यहां पर कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपको बताना चाहता हूं। अगर वैक्सीन को पेटेंट फ्री कर दिया गया तो हमारी जिम्मेदारी काफी हद तक बढ़ जाएगी, हमें काफी ज्यादा सावधानी बरतने की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि अगर पेटेंट फ्री हो गया फिर तो कोई भी वैक्सीन बनाने लगेगा, जिससे कि मार्केट में फेक वैक्सीन हैं उसकी मात्रा बढ़ सकती है। जो वैक्सीन्स बनाई जाएंगी उनमें जो क्वालिटी होनी चाहिए वो क्वालिटी भी एक्चुअली में कम हो सकती है, यानी क्वालिटी कंट्रोल का जो सिस्टम है वो भी एक्चुअली में फेल हो सकता है अगर ठीक से यहां पर कंट्रोल नहीं किया जाए तो। इसके अलावा देखिए दोस्तों, हम ये समझ लेते हैं कि वैक्सीन का फॉर्मूला मिल गया और काम बन गया, लेकिन ऐसा होता नहीं है। एक्चुअली में वैक्सीन बनाना कई गुना ज्यादा कॉम्प्लेक्स टास्क है in comparison to drugs. Drugs का तो यहां पर सिंपली फॉर्मूला पता चल गया और उसको एक्चुअली में फॉर्मूला पता चलने के बाद से उसको बनाना आसान होता है, लेकिन वैक्सीन के केस में ऐसा नहीं होता। वैक्सीन में बहुत सारी चीजों का ध्यान रखना पड़ता है और इसके लिए टेक्नोलॉजी भी चाहिए। तो जो भी वैक्सीन बनाएगा उन सबको, इन इंपॉर्टेंट कंपनीज को टेक्नोलॉजी भी प्रोवाइड कराना पड़ेगा, साथ साथ मशीनरी भी प्रोवाइड करानी पड़ेगी, जो कि काफी डिफिकल्ट टास्क है और ये इतना जल्दी नहीं हो सकता।
अब दोस्तों यहां पर देखिए, इन सारी प्रॉब्लम को एड्रेस करने का एक सिंपल तरीका है, और वो तरीका है कि पेटेंट होल्डिंग कंपनी है वो खुद लाइसेंस प्रोवाइड करे उन कंपनीज को जो एक्चुअली में ये सारे जो चीजें हैं उनको एक्चुअली में ठीक से पास कर पाए, यानी वो एलिजिबल हो काफी हद तक वैक्सीन बनाने के, उनको एक्सपीरियंस हो। और यहां पर क्वालिटी कंट्रोल का काम जो है ये खुद पेटेंट होल्डिंग कंपनी अपने अंडर में देख सके इन कंपनीज का कि ये क्या वैक्सीन सही बना पा रही है या नहीं। तो लाइसेंसिंग सिस्टम अगर हम पेटेंट होल्डिंग कंपनी के द्वारा अप्रूव कर देते हैं तो इन सारी प्रॉब्लम को हम एड्रेस कर सकते हैं। फिलहाल दोस्तों ये है हमारे इस लेक्चर का एंड। आई होप आपको ये लेक्चर अच्छा लगा होगा। साथ ही हमें फाइनेंशियली सपोर्ट करें, हमारा UPI आईडी है KanpaEducation@ybl। आपके द्वारा फाइनेंशियली सपोर्ट के लिए हम आपके अत्यंत आभारी होंगे।